नेशनल काउंसिल आफ एजुकेशनल रिसर्च एंड ट्रेनिंग के सेंट्रल इंसिट्यूट आफ एजुकेशनल टेक्नलोजी की जानिप से पेश है छटी जमात की उर्दू की मुआविन दर्शी किताब उर्दू गुल्दास्ता में शामिल लोग कहानिया इस प्रोग्राम में पेशे खदमत है लोग कहानी खुशी का राज कौकरोच जिसे तिल चट्टा भी कहते हैं एक गंदा कीड़ा होता है एक मरतबा तमाम कौकरोच एक जगह जमा और शिकायत करने लगे कि हमें कीड़ों में क्यों शामिल किया जाता है दात इतने तेज होते हैं और पंजे जानवरों की तरह तेज होते हैं लेकिन जानवर हमें कीड़ा ही समझते हैं और बड़ी हिकारत से देखते हैं हमारे पर भी होते हैं और हम उड़ भी सकते हैं लेकिन फिर भी कोई हमें परिंदा नहीं मानता और परिंदे भी हमें जलील समझते हैं उन्होंने अपनी ये कॉन्फरेंस इसी लिए बुलाई थी के इन तमाम बातों पर गोर किया जाए और कोई ऐसी तद्बीर की जाए जिससे उनकी इज़त में इजाफा हो जब सब जमा हो गए तो उन में से सबसे बुढ़े कॉकरोच ने खड़े होकर कहा आप सबको ये तो मालूम ही है कि आपको यहां क्यों बुलाया गया है जी जी दादा आप में से जो कोई इस मामले में कुछ कहना चाहे वो कहे और कोई सुगरत निकाली जाए कि हमें कीड़ा ना समझा जाए उन में से एक छोटा कॉकरोच उठा और उसने कहा देखिए ये बात तो हम सब को परिशान किये हुए है कि सब हमें सलील समझते हैं मैं समझता हूँ कि अगर हम अपनी लड़की की शादी किसी जानवर से कर दें तो फिर उनसे हमारी रिष्टेदारी हो जाएगी और हम जादवरों में शामिल हो जाएगी इस तरह ये मसला तै हो सकता है सब ने इस बात की बहुत तारीफ की और ये तै हुआ कि उनके खानदान की सबसे खुबसूरत लड़की को तलाश किया जाए और एक चूहे से उसकी शादी कर दी जाए सब में मिलकर एक लड़की तै की और उसे लेकर चूहे की तलाश में निकले थोड़ी सी कोशिश के बाद एक चूहे को तलाश कर लिया वो एक पेड़ की जड़ में बिल बनाए हुए आराम कर रहा था चूहे ने जब कौकरोच को देखा तो कहा कायो जनाब कैसे तकलीव की मैं आपकी क्या खत्मत कर सकता हूँ कौकरोच ने कहा हुजूर एक जमाने से हम परिशान हैं हमारे बाजू भी हैं हम उड़ भी सकते हैं हमारे पंजे और दांत भी बहुत तेज हैं लेकिन हमें कोई ना तो जानवर मानता है और ना परिंदा इसलिए हम अपनी लड़की को आपके पास लाए हैं आप इससे शादी कर लीजिए इससे शादी करने के बाद आप हमारे रिष्टेदार हो जाएंगे और इस तरह हम जानवरों में शामिल हो जाएंगे चूहे को उनकी ये बातें बड़ी अजीब लगी वो बहुत देर तक सोचता रहा और उसके बाद बोला देखिये जनाब कहिए मुझे सकत अफसोस है कि मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता मैं खुद भी आप ही की तरह हूं मैं हमेशा सबसे छुपता फिरता हूं यहां जंगल में हर वक्त साब मेरी तलाश में रहता है मैं उससे जान बचाता हूं शहर में आदमी मेरा दुश्मन है बिल्या मेरी बू सुंती फिरती है इसलिए मैं तो खुद है मजबूर हूं आप किसी और के पाज जाएं जी ठीक चूहे की बात सुनकर कौकरोच बड़े हैरान हुए वो सोचने लगे कि ये भी उनहीं की तरह हैं जो अपनी जान बचाए फिरते हैं वो आगे बढ़े और एक पहाडी के करीब साब के पास उचे साब बहुत आराम से गोल मटोल हुआ पड़ा था कौकरोच को आते देखकर साब उठ बैठा साब ने कहा आईए आईए आपने कैसे तकलीफ की कौकरोच ने पूरी कहानी सुनाई और कहा हुज़ोच हम तो इसलिए आए हैं कि आप से मशवरा करें कि किस से जाकर अपनी लड़की की शादी की बात के चाएं साब बहुत गोर से सब की बातें सुनता रहा और फिर उनसे बोला मैं क्या कह सकता हूँ मेरी जान तो खुदी मुसीबत में रहती है मैं हरुवत नेले से डरता हूँ उसके दान बहुत ही तेज होते हैं वो चब चपटने लड़ता है तो उस वक्त मुझे अपनी जान बचाने मुश्किल हो जाती है अब उससे कोई राए ले कौकरोच नेवले के पास कए उससे अपने आने की वज़े बताई नेवला ये सुनकर मुस्कुराया और बोला वा वा जनाब आप इस वारे में मेरे पास आई है मैं तो खुद दूसरों के रह्मों करम पर जिन्दा हूँ लोमडी जो कुछ गोश्ट हड़ी छोड़ जाती है मैं उसका जूटा खाता हूँ मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता आप लोमडी के पास जाईए वो आपको जरूर कोई तरकीब बता सकती है कॉक्रोच लोमडी के पास गए लोमडी बहुत खबराई हुई इधार उधार देख रही थी कॉक्रोच ने पूछा आप इस कदर परेशान क्यों दिखाई दे रही है लोमडी ने फिर इधार उधार देखा और कहा माफ करना मैं आपकी कोई खातिर नहीं कर सकती दरसल कुछ गुटे इस वक्त मेरे पीछे पड़े हुए है वो मुझे मार डालना चाहते है मैं अपने आपको उनसे बचाए बचाए फिर रही हूँ इसलिए मैं इस वक्त आपको ज्यादा वक्त नहीं दे सकती कहिए क्या कहना है कौकरोच ने सोचा कि लूमडी तो खुद दूसरों से डरती है उसे तो आप ही दूसरों की मदद की जरूरत है ये जानवर है फिर भी खुश नहीं चलो कुट्टों के ही पास चला जाए उन्होंने उससे इजाज़त ली और अपनी कहानी सुनाए बगर कुट्टे की तलाश में निकल गए थोड़ी दूर चलने पर उन्हें कुट्टे दिखाई दिये कुट्टे बड़े खौफनाक थे उन्होंने सुचा यकीनन कुट्टे ही काम आएंगे कुट्टे ने उन्हें बहुत इज़त से बिठाया और आने की वजय पूछी कौक रोच ने शुरू से लेकर अब तक की कहानी सुनाई और अपनी खुबसूरत लड़की को उन्हें दिखाया एक कुट्टे ने कहा देखो इस दुनिया में कोई खुश नहीं तुम इससे परिशान हो कि तुम्हें कीलों में गिना जाता है तुम्हें जानवर और परिंदा नहीं समझा जाता कोई चीज भी जलील नहीं होती हम सब किसी ना किसी से डरते है मैं खुद आदमी से सबसे ज्यादा डरता हूं वो जहां कहीं मुझे देखता है मार डालता है मैं उससे भागता हूं वो कभी कभी मुझे पकड़ने जाता है और फिर मुझे उसके घर की रखवाली करनी पड़ती है लेकिन मेरी वफादारी का कोई बदला नहीं देता वो मेरा दुश्मन है मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता तुम आदमी के पास जाओ वो जरूर तुम्हारे लिए कुछ करेगा कौकरोच आदमी की तलाश में निकले आखर कार उन्हें एक जोपड़े में आदमी मिल गया वो उस जोपड़े में दाखिल हुए तो देखा कि एक दुबला पतला आदमी एक चटाई पर बैठा हुआ है कौकरोच जैसे ही आगे बढ़े वो एक दम से खड़ा हो गया और उन्हें हटाने लगा कौकरोच ने कहा दरिये मत हम आपसे मदद लेने आए हैं आदमी ने पूछा कहो क्या कहना है कौकरोच ने उसे भी पूरी कहानी सुनाई आदमी ने बहुत जोर से कहका लगाया और कहा ओ आप मेरे पास आए हैं क्या आपको मालुम नहीं कि मेरे लिए सबसे बड़ी तकलीफ की बात क्या है आप जानते हैं कि मुझे सबसे ज्यादा आप ही से तकलीफ होती है अगर मैं तेल खुला छोड़ दूँ तो वो आप पी जाते हैं खाना रख दूँ तो आप उसे खराब कर देते हैं बावर्ची खानों को तो आपने अपना घर ही बना रखा है आपने तो खुद मुझे आजिस कर रखा है और अब आप मुझसे ही मदद मांग रहे हैं आपसे जानवर तो क्या मैं भी परिशान हूँ कौकरोच ये सुनकर बहुत खुश हुए वो वापिस अपने घर गए और उन्होंने एक दूसरा जलसा किया उन्होंने कहा हम सब जानवरों के पास गए और देखा के जानवर तो क्या आदमी भी किसी ना किसी से डरता है और आदमी तो सबसे ज्यादा हमसे ही डरता है एक चोटा सा कीडा होने के बावजूद हमारी बड़ी एहनियत है इसलिए हमें हरकिज सर्मिंदा ना होना चाहिए हमें अपने कौक रोश होने पर फक्र होना चाहिए इसलिए के हम देखने में तो छोटे हैं लेकिन हमारी भी एहनियत है छोटी से छोटी चीज की भी अपनी जगा बहुत एहनियत होती है इसलिए हमें कीडे ही बने रहना चाहिए और इसी हाल में खुश रहना चाहिए सब कौक रोचों ने सोरदार तालियां बजाएं और खुश खुश अपने घर चले गए खुशी का राज अभी आप सुन रहे थे ये लोग कहानी प्रभुदयाल खटर, एडिटर बटिलेंग लिंग्दो और अमिता भट्टी, रकॉर्डिस्ट दीपक पांडे, टेक्निकल कंट्रोल सतीश लाडे, असिस्टेंस इन प्रोडक्शन दावुदयाल चत्रुवेदी और प्रोडूसर रमेश रानी शर्मा कियो मुझे लोगाज दावुदया को लाडे, प्र्चान दायाल